Hello students, आपका मेरे चैनल Smart Study में स्वागत है Students, आज हम Directed of Education की तरफ से दी जाने बाली Worksheet No.49 करेंगे जो कि Class 6 to 8 के लिए है बेटा ये Worksheet 31st August 2020 की है यहाँ पे बच्चे आप अपना नेम लिखेंगे और यहाँ पे अपने Class Teacher का नेम लिखेंगे तो आईए शुरू करते हैं आज की Worksheet Worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो आईए देखते हैं आज की Worksheet Theme, Describing Weather तो आज हम अपनी Worksheet में Weathers के बारे में जानेंगे कि किस टाइप के Weathers होते हैं तो Task 1 Rearrange the letter on the words and guess the weathers यहाँ पे कुछ words दिये गए हैं हमें उन्हें क्या करना है? Rearrange करना है और weather को पहचानना है कि कौन-कौन सा weather है तो आईए देखते हैं नमबर 1 पे देखिए यह क्या है बेटा? यहाँ पे आपको इतना अच्छा sun दिखाई दे रहा है और अच्छी सी धूप निकली हुई है तो ऐसे weather को हम क्या कहते है? Sunny ऐसे weather को क्या कहा जाता है बेटा? Sunny तो first क्या हो गया? Sunny Second यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं कि बहुत तेज हवा चल रही है यहाँ पेड से पत्ते हट रहे हैं तो यहाँ पे ऐसे weather को हम क्या कहते है? Windy ऐसे weather को क्या कहा जाता है? Windy ठीक है? उसके बाद next देखिए next में आपको देखो बहुत सारे clouds दिखाई दे रहे हैं बेटा देखो कितने सारे clouds दिखाई दे रहे हैं तो ऐसे weather को हम क्या कहते है? जो बहुत सारे clouds दिखाई देते हैं तो हम क्या कहते है? cloudy क्या कहा जाता है बेटा ऐसे weather को cloudy ठीक है? अब हम करते है next देखिए यहाँ पे क्या दिख रहाए यह तो बहुत जी है तो आय wonderful, up09uje ग्हाँ पे यहाँ पे अभी हमें 4 टाइब के वैदर दिखाए गये है, first है sunny जिसके नदर बहुत अच्छे ऴहा झाल wraps ान fringe जिसमें बहुत बादल होते हैं और फॉर्थ जब रेन होती हो तो ऐसे वैदर को क्या कहते हैं हम रेनी ठीक है अब आईए अब हम नेक्स्ट कोशिन करते हैं पिटा क्या दिया गया है आपकी वाक्षिट में देखिए टास्क बी How is the weather today? Today the weather is आज का वैदर कैसा है पिटा? तो हम कहेंगे cloudy क्या है और कभी-कभी रेनी भी है मतलब कभी-कभी क्या हो जाती है बारिश हो जाती है और कभी-कभी क्या है सिर्फ clouds होते हैं तो cloudy और rainy जैसा भी आज का मोसम है आपको दिख रहा है आप उसकी according इसे fill कर दीजेगा और मैं अगर दिक करूँगी तो मैं इसको कर दूँगी cloud क्योंकि चारो तरफ क्या है बादल ही बादल है ठीक है तो यह हो गया हमारा task number B अब हम करते हैं task C देखे क्या दिया गया है read the phrase given below write them in the appropriate column in the table यहाँ पे कुछ phrases दी गई है बेटा इनको हम read करते हैं और यहाँ पे जो boxes दिये गए है इसके अंदर हमें इसको fill करना है तो पहले हम यह phrases पढ़ते हैं first see the sun मतलब की sun को देख सकना चेसे wear a sweater sweater को पहनना fly a kite kite को उड़ाना go out without an umbrella बाहर जा सकते हैं बिना umbrella के ठीक है enjoy a cold drink cold drink को enjoy करना ठीक है उसके बाद see a rainbow rainbow को देखना walk and drive carefully on the road road पर क्या करना walk and drive carefully करना use an umbrella umbrella का use करना watch the clouds clouds को देख सकना तो यहाँ पे कुछ बाते दी गई है और यहाँ पे weather दिये गए है तो हम देखते हैं कि what you can do कि जो भी weather दिये गए है इन में से हम कौन सा काम कर सकते हैं और what you can't do और कौन सा काम हम नहीं कर सकते हैं तो आईए करते हैं आज की worksheet में on a hot sunny day first पे क्या है on a hot sunny day sunny day पे बेटा आप क्या कर सकते हो तो सबसे पहले है enjoy a cold drink क्या कर सकते हो बेटा enjoy a cold drink, cold drink को enjoy कर सकते हो न बेटा आप इदेखो एक मिन cold drink को क्या कर सकते हो enjoy कर सकते हो तो हमने क्या लिखा first पे enjoy a cold drink और अब क्या नहीं कर सकते हो wear a sweater आप sweater नहीं पैन सकते न hot day पर तो आप क्या नहीं कर सकते wear a sweater ठीक है अब हम करते है next यह देखो यह दोनों ही क्या हो गए sorry यह दोनों ही क्या हो गए first क्यों हो गए यह हम कर सकते है और यह हम नहीं कर सकते है अब हम करते next का देखे next क्या है on a cloudy day cloudy day पे हम क्या कर सकते हैं जब cloud होता है तो हम क्या कर सकते हैं, बताईए, सोची, सोची, यहाँ पे क्या ऐसा काम है जो हम कर सकते हैं, जब clouds होते हैं, तो देखिए बिटा, क्या होगा इसका, हम on a cloudy day में क्या कर सकते हैं, watch the clouds, हम clouds को देख सकते हैं तो क्या आजाएगा, watch the clouds, ठी देखें और इसके लाबा अब हम what you can't do क्या नहीं कर सकते हैं सीधा सन क्यों क्यों क्योंकि clouds है थे सुन कहां से दिखेगा हमें इस नहीं दिखेगा न तो हम क्या नहीं कर सकते हैं। तो दो काम हो गए ना, watch the clouds हम कर सकते हैं, on a cloudy day, और हम क्या नहीं कर सकते हैं, सीधा sun हम नहीं कर सकते हैं, अब हम next करते हैं, बेटा देखें, next क्या है, on a windy day, क्या कर सकते हैं, जब बहुत तेज हवा चल रही होती है, तो बताइए हम क्या कर सकते हैं, fly a kite, हम पतां कोड़ा सकत जब हवा अच्छी चल रही होगी बिटा तो fly a kite हम कर सकते हैं अच्छा अब और हम क्या नहीं कर सकते बिटा यूज एंड अम्ब्रेला का यूज नहीं कर सकते न जब हवा बहुत तेज चल रही होगी तो हम अम्ब्रेला का यूज नहीं कर सकते ठीक है तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे मैं यहाँ नीचे लिख देती हूँ हम क्या लिख देंगे बिटा यहाँ पर use an umbrella ठीके यह देखे हम यहाँ पर यह हम कर सकते हैं और यह हम नहीं कर सकते हैं इसमें ठीके अब हम next करते हैं बिटा on a rainy day रेनी डे में क्या कर सकते हो बेटा आप बताईए क्या कर सकते हो बेटा यूज एन अम्ब्रेला अम्ब्रेला का यूज कर सकते हो आप यूज एन अम्ब्रेला ठीक है और क्या नहीं कर सकते बेटा सोचो क्या नहीं कर सकते बोलिए बताईए क्या कर सकते एक बड़ी फिर से रिक्टिव में क्या कर सकते हैं यूज एन अम्ब्रेला वैरी गुड़ी यह हम कर सकते हैं और हम क्या नहीं कर सकते बेटा फ्लाइ अकाइट हम फ्लाइ नहीं कर सकते ना अगर रेन आ रही है सकते हैं बेटा देखे क्या है next on a foggy day fog जब fog होती है उसमें हम क्या कर सकते है बेटा walk drive carefully on the road हमें क्या करना चाहिए हम क्या कर सकते है walk or drive हमें क्या करना चाहिए उस चाहिए जब fog होती है तो carefully क्या करना चाहिए carefully on the road ठीक है और हम क्या नहीं कर सकते है जब क्या हो रहा है fog हो रहा है तो हम क्या नहीं कर सकते बेटा बताईए सोचिए enjoy a cold ring क्यूंकि fog होगा तब क्या होता है ठंड होती है ना तो हम क्या नहीं कर सकते है उस पे enjoy cold ring को enjoy नहीं कर स और इस काम को हम नहीं कर सकते हैं बिटा, ठीक है, तो हो गया बिटा, ये पांचों हमने जो वैदर्स थे इसके बारे में यहां से फ्रेज का यूज कर लिया है, ठीक है, अब हम करते हैं, next, आईए, अब हम next question करते हैं, बिटा, देखे, क्या दिया गया है next question में, task D, let us match the word with the correct picture, हमें क्या करना है, यहां पर pictures दी गई है, यहां पर words दिये गई है, match करना है, देखो, यहां पर क्या है proper, अच्छे से sun निकलावाई और उसके साथ, क्लाउट्स भी है, थोड़े थोड़े, तो इसे हम क्या कहेंगी, बिटा, इसे क्या कहेंगे, partially clouds, इसको क्या कहेंगे हम partially clouds क्लाउड के साथ साथ में क्या निकलावा? sun भी है, तो इसको हम क्या कहते हैं? partially clouds next देखें, next पे क्या दिया गया है बेटा? देखों यहाँ पे clouds दिये गया है और साथ साथ में lightning भी दिगई है दिख रही है, आपको यहाँ पे देखो यह क्या दिया गया है, आपको lightning, तो यह क्या हो जाएगा थंडर and lightning, इसको क्या बोलते हैं, थंडर and lightning, ठीक है, बिजली चमकना जिसे हम कहते हैं, नमबर थार्ड पे देखो, क्या है बेटा, फोग दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पे, तो यह कैसा हो जाएगा, फोगी, छीक है यह कैसा हो जाएगा बिटा फोगी क्योंकि हैपे देखो हमें दुंदला दिखाई दे रहे है अब next देखे next क्या है देखो यह पे क्या दिया है हमें clouds दिए हमें और घरवकी अपर दिखाई दे रही है ठीक है तो यह हमारा लास्ट कोशिन है वर्कशिट का ये भी कम्प्लीट होता है वर्कशिट कम्प्लीट करके अपनी टीचर से चेक कराईए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शियर कीजिए थैंक यू स्टूडेंट्स